हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये ट्वेंटी फरवरी से लेकर ट्वेंटी सिक्स फरवरी तक की आपकी टारो रीडिंग्स हैं, टारो प्रिडिक्शंस हैं और इस वीडियो में Sagittarius, Capricorn, Aquarius, Pisces यानी कि धनु, मकर, कुम्भ, मीन राशियों के साप्ताहिक राशिफल हैं। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम हम इस रीडिंग को किस साइन के हिसाब से देखें। तो देखिए, tarot reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशि। तो चलिए Sagittarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ कप्स रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर, सिचुएशंस को लेकर या फिर ओवरऑल ही थोड़े से इमोशनल, थोड़े से सेंटिमेंटल होते हुए दिख रहे हैं। एंड इनफैक्ट मैं कहूँगी कि कुछ Sagittarius थोड़े से सेंसिटिव भी होते हुए दिख रहे हैं, जहाँ पे छोटी-छोटी सी चीज़ें आपको बॉदर कर रही हैं या फिर छोटी-छोटी सी चीज़ों के बारे में आप सोच रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप इमोशनली लो भी फील कर रहे हैं और जो भी आप चाहते हैं, जो भी आपका गोल है, मकसद है, उसके बारे में आप सोच तो ज़्यादा रहे हैं लेकिन उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। ओवरऑल ही मैं कहूँगी Sagittarius एक इमेजिनरी वर्ल्ड, एक ख्वाबी दुनिया में आप रह रहे हैं। तो देखिए, इमेजिनरी वर्ल्ड में रहना बहुत अच्छी बात है, इनफैक्ट सपने देखना बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अगर हम सपने नहीं देखेंगे तो हमारे पूरे कैसे होंगे। लेकिन देखिए, जब तक उन सपनों के लिए हम कॉन्क्रीट रियलिस्टिक मेजर्स नहीं लेंगे, स्टेप्स नहीं लेंगे, तो फिर उन सपने देखने से भी हम अपने गोल को नहीं अचीव कर पाएंगे। तो देखिए, एक बैलेंस बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है विजन और एक्शन में। और कहते भी हैं vision without action is nothing. तो देखिए, इस वीक थोड़ा सा आप पॉज करके अपनी चेकिंग करें कि जो भी आपका गोल है जिसको आप पाना चाहते हैं उसके लिए आप क्या एक्शंस ले रहे हैं और कौन से एक्शंस आपको लेने चाहिए और कैसे आप वो एक्शंस ले सकते हैं। जो लोग बहुत इमोशनल हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं, सेंसिटिव हो रहे हैं, वो इन एनर्जीज़ में भी ज़रूर एक बैलेंस लेकर आएँ। ऐसा करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को बेहतर करेंगे, नहीं तो देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में स्पेसिफिकली जब आप बहुत इमोशनल होते हैं तो आप सिर्फ और सिर्फ खुद को परेशान करते हैं। और इनफैक्ट पर्सनल फ्रंट में भी देखिए, ओवर इमोशनल तो आपको होना ही नहीं चाहिए। हमेशा हार्ट और माइंड का एक बैलेंस ही आइडियल सिचुएशन होती है और उसको जितना आप मेंटेन करने की कोशिश करते हैं उतना हर सिचुएशन को बहुत ही ईजीली आप नेविगेट करते हैं। तो इस चीज़ का भी ख्याल इस वीक आप ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द हर्मिट।
और ये कार्ड कहता है कि आप थोड़ा सा इंट्रोस्पेक्टिव मोड में इस वीक स्पेसिफिकली अपने पर्सनल फ्रंट में रह रहे हैं, जहाँ पे आप अच्छे से चीज़ों को समझना चाह रहे हैं, अच्छे से चीज़ों को अंडरस्टैंड करना चाह रहे हैं। आप बिल्कुल भी इम्पल्सिव नहीं हो रहे हैं, जल्दबाजी नहीं कर रहे हैं और हो सकता है कि एक्टिवली आप किसी भी चीज़ में खुद को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, एक बैक सीट ले रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि कोई चीज़ आपकी खो गई, उसको आप ढूंढ रहे हैं और अदरवाइज़ भी देखिए एक मिसिंग फीलिंग या फिर एक किसी चीज़ को ढूंढने वाली फीलिंग भी Sagittarius आपके लिए रहती हुई दिख रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप एक अकेलापन चाह रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं। और कितनी बारी होता है Sagittarius कि सबके साथ होते हुए भी हम एक अकेलापन महसूस करते हैं, तो ये भी कुछ के लिए एक एनर्जीज रह सकती हैं। तो देखिए ओवरऑल मैं आपको यही कहूँगी Sagittarius, इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रहना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Time to time back seat लेना, थोड़ा सा लोगों से, सिचुएशन से, चीज़ों से विड्रॉ करना बहुत ज़रूरी होता है। जब हम ऐसा करते हैं तो एक बेटर अंडरस्टैंडिंग हमें आती है और हम बेटर तरीके से चीज़ों को डील कर पाते हैं, खुद को समझ पाते हैं। लेकिन अगर आपको लगे कि आप टू मच इंट्रोस्पेक्टिव मोड में जा रहे हैं और ये एक जो थिंकिंग है ये नेगेटिव या ओवर थिंकिंग में अगर आपको लगे कि you know जा रही है, तो इसको ज़रूर चेक करके करेक्ट कर लें। एंड इस बारी मैंने एंजल आंसर्स के कार्ड्स यूज़ करे हैं, तो देखते हैं Sagittarius कि एंजल्स का आपके लिए क्या मैसेज है। एंड एंजल्स का मैसेज आपके लिए है बी असर्टिव। तो देखिए एंजल्स आपको कह रहे हैं कि जो भी आप करें बहुत कॉन्फिडेंटली करें, बहुत असर्टिवली करें। इन नटशेल मैं ये भी कह सकती हूँ, confidence is the key to success for you guys this week. वैसे तो हमेशा ही होता है, बट इस वीक बहुत इंपॉर्टेंट है। और देखिए मैं आपके कार्ड्स देखूँ तो प्रोफेशनल फ्रंट में आप सेंसिटिव हो रहे हैं, इमोशनल हो रहे हैं और पर्सनल फ्रंट में भी कहीं आप एक्टिवली चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं। कुछ के लिए ये भी रीज़न हो सकता है कि आप उतना कॉन्फिडेंट नहीं फील कर रहे हैं या फिर आप you know जो भी चाह रहे हैं उसके लिए आधा अधूरा सा एफर्ट कर रहे हैं। तो पूरा दम लगा के एफर्ट करना है, बहुत असर्टिवली चीज़ों को डील करना है। कितनी बारी आपने देखा होगा ना, कुछ लोग गलत चीज़ को भी कॉन्फिडेंटली बोलते हैं और वो हमें सही लगने लगती है। तो यहाँ पे मैं आपको ये नहीं कह रही हूँ कि आप गलत चीज़ को कॉन्फिडेंटली बोलें, बट हाँ सही चीज़ को तो एटलीस्ट कॉन्फिडेंटली करें, कॉन्फिडेंटली बोलें, ताकि आप उसको अचीव कर पाएँ और कुछ इश्यूज़, कुछ मसले अगर उससे रिलेटेड हो रहे हैं तो उनको आप इजीली ओवरकम कर पाएँ।
एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए स्कॉर्पियो साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी ओशन के कलर्स होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू, ये आपके लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Capricorns आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पेज ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि ओवरऑल ही एक हैप्पीनेस, एक जॉय इस वीक स्पेसिफिकली आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में महसूस कर सकते हैं, क्योंकि ये पेज का कार्ड है तो छोटी-छोटी सी चीज़ों से एक खुशी या तो आपको मिल रही है या फिर छोटी-छोटी खुशी, छोटी-छोटी सेटिस्फेक्शन रहती हुई दिख रही है। किसी email, message, phone call, news का अगर आप वेट कर रहे थे, इनफैक्ट मैं कहूँगी अगर किसी इनविटेशन का भी किसी की तरफ से आप वेट कर रहे थे, वो आपको मिल सकता है इस वीक। और ये news, phone call, message, invitation भी कहीं एक हैप्पीनेस, एक जॉय लेकर आ रहा है। चीज़ों को लेकर आप थोड़ा सा इमोशनल, थोड़ा सा सेंटिमेंटल होते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई यंग इंसान है आपके वर्क फ्रंट में जिनके साथ आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही है या फिर उनके साथ आपका रिलेशनशिप बेटर हो रहा है, आपकी बॉन्डिंग उनके साथ अच्छी हो रही है, जिसकी वजह से भी एक हैप्पीनेस, एक जॉय रह रही है। तो यहाँ पे देखिए एक चीज़ मैं आपको कहना चाहूँगी Capricorn कि ओवर इमोशनल, ओवर सेंटिमेंटल किसी चीज़ को लेकर अगर आप खुद को होता हुआ पाएँ, ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। और कोई भी बड़ा डिसीजन, कोई भी बड़ी चॉइस किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से बात करे बगैर ना लें, क्योंकि कहीं ये कार्ड इमेच्योरिटी की भी बात करता है। कुछ Capricorns की इमेच्योर एनर्जीज या मैं कह सकती हूँ इमेच्योर इमोशंस किसी खास चीज़ को लेकर वर्क फ्रंट में या फिर ओवरऑल रह रही हैं, या फिर कोई इंसान है आपके वर्क फ्रंट में जो काफ़ी इमेच्योर तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं, तो इस चीज़ का थोड़ा सा ख्याल Capricorns आप इस वीक ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फाइव ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि कहीं एक अनफेयर या फिर इनजस्टिस वाली एनर्जीज आप अपने पर्सनल फ्रंट में किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल इस वीक महसूस कर सकते हैं, जहाँ पे लिटरली कुछ Capricorns को ऐसा लग सकता है कि भाई ये तो आप डिज़र्व नहीं करते थे, ये आपके साथ ठीक नहीं हो रहा है। सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, डिफरेंट सिचुएशंस रहेंगी। इनफैक्ट मैं कहूँगी कुछ के लिए किसी खास इंसान की वजह से आप हो सकता है ऐसा फील कर रहे हैं। हो सकता है आपकी कुछ एक्सपेक्टेशंस उनसे थी, आप कुछ उम्मीद उनसे कर रहे थे और उनकी तरफ से वैसा रिस्पॉन्स नहीं रह रहा है। स्पेशली अगर आपने उनके लिए बहुत किया और वो कहीं उस तरीके से वापसी नहीं दे रहे हैं तो आप थोड़ा सा हर्ट, थोड़े से मायूस हो सकते हैं।
और कुछ के लिए देखिए सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं या फिर कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको लेकर एक अनफेयर एनर्जीज, एक इनजस्टिस आप महसूस कर रहे हैं। तो देखिए इसको सुन के Capricorns आपने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, क्योंकि ये वीकली रीडिंग है। वीकली रीडिंग में बहुत बड़े मसले नहीं होते हैं, छोटी छोटी सी चीज़ें हमें परेशान करती हैं। और देखिए वैसे भी ये वीक चला जाएगा, नया वीक नई एनर्जीज लेकर आएगा। तो इस वीक आपने थोड़ा सा ख्याल रखना है कि किसी भी चीज़ में अपने आप को बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व ना करें, कोई बड़ा काम ना करें और लोगों से, सिचुएशन से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस, बहुत ज़्यादा उम्मीदें ना रखें। क्योंकि देखिए जब हम बहुत उम्मीद रखते हैं ना तभी हम हर्ट भी होते हैं, और जब हम अपनी उम्मीद एक्सपेक्टेशन को ज़ीरो करते हैं तो जो भी हो रहा होता है ना उससे हम you know beyond the point परेशान नहीं होते हैं। तो इस चीज़ का आप ख्याल रखें। एंड इस बारी मैं एंजल आंसर्स के कार्ड्स यूज़ कर रही हूँ, तो देखते हैं Capricorns एंजल्स का आपके लिए क्या मैसेज है। एंड देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल मैसेज एंजल्स आपको दे रहे हैं, बिग हैप्पी चेंजेस। तो देखिए पर्सनल फ्रंट में ज़रूर हो सकता है कि कुछ मसले, कुछ इश्यूज इस वीक रहें, और कितनी बारी होता है Capricorns जो चीज़ें सरफेस लेवल पे हमें ठीक नहीं दिख रही होती हैं, जिनकी वजह से हम बहुत परेशान होते हैं, आगे जाके हमें पता लगता है कि उसी की वजह से इतनी ब्यूटीफुल चीज़ें आपकी लाइफ में आई। तो यहाँ पर देखिए स्पेशली एंजल के मैसेज के बाद जो भी चीज़ आपको पर्सनल फ्रंट में परेशान कर रही है उसको लेकर आप परेशान ना हो, क्योंकि यही कोई बहुत ब्यूटीफुल बिग हैप्पी चेंज आपके लिए लेकर आ रही है जो कि शायद इस वीक आप पर्सनल फ्रंट में नहीं देख पा रहे हैं। तो फिर से रिपीट कर देती हूँ, एंजल्स आपको कह रहे हैं बिग हैप्पी चेंजेस जो कि इस वीक या तो आपकी लाइफ में आ रहे हैं या फिर जो हो रहा है इस वीक उसकी वजह से नेक्स्ट वीक या आगे जाके आपको मिलेंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए द साउथ नोड का कार्ड है। साउथ नोड एस्ट्रोलॉजी में केतु ग्रह को रिप्रेजेंट करते हैं और इसके हिसाब से देखिए मैं आपको यही कहूँगी ग्रे ब्राउन कलर के कपड़ों को आप अवॉइड करें एंड जितने आप पेस्टल्स पहनते हैं, लाइट शेड्स पहनते हैं, उतना ज़्यादा बेहतर रहेगा। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए Aquarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द वर्ल्ड। और देखिए सबसे पहली चीज़ ये कार्ड यही कहता है कि आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी या तो हो रही है या फिर आप चाह रहे हैं। थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफ़र करेगा, कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप अपने वर्क को ग्लोबल लेकर जाना चाह रहे हैं, इंटरनेशनल मार्केट एक्सप्लोर करना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड एक सोच रह रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि कुछ एक्टिविटी अगेन इसी से ही रिलेटेड होती हुई दिख रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई कनेक्शन आपका बन रहा है। कुछ के लिए हो सकता है आउट ऑफ द कंट्री आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। और देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा, सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। ब्रॉडर लेवल के लिए आउट ऑफ द कंट्री से रिलेटेड कोई एक्टिविटी किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से रहती हुई दिख रही है, यानी कि कुछ लोगों के लिए फिजिकल लेवल पे रहती हुई दिख रही है, कुछ लोगों के लिए मेंटल इमोशनल लेवल पे अगेन मतलब कि आपकी सोच में रह रही है। और दूसरी चीज़ ये कार्ड कहता है कि किसी भी चीज़ पे अगर आप बहुत टाइम से काम कर रहे थे और वो कंप्लीट नहीं हो रहा था या फिर आप कंप्लीट करना चाह रहे थे और इस वीक आपको लग रहा था कि भाई ये प्रोजेक्ट, ये काम या ये चीज़ आपकी कंप्लीट हो जाएगी, तो आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है। यस, ये कार्ड कहीं कंप्लीशन की भी बात करता है। तो कोई फेज़ आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कंप्लीट हो रहा है और नया फेज़ शुरू हो रहा है। ये भी थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है जैसे कि मैंने आपको अभी शायद बताया कि कोई प्रोजेक्ट ख़त्म हो रहा है। कुछ के लिए देखिए किसी टीम के साथ आप काम कर रहे थे, कहीं वो एंड हो रहा है और आप नई टीम को ज्वाइन कर रहे हैं। कुछ के लिए जगह हो सकती है, कुछ के लिए नई जॉब हो सकती है, कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप नई जॉब के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं। तो देखिए किसी भी तरीके की कोई चीज़ किसी लेवल पे कंप्लीट हो रही है, क्लोज हो रही है, नई चीज़ शुरू हो रही है, करना चाह रहे हैं, तो इसी से ही रिलेटेड एक एक्टिविटीज़ या एनर्जीज इस वीक स्पेशली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है क्वीन ऑफ कप्स। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक किसी खास चीज़ को लेकर अपने पर्सनल फ्रंट में या ओवरऑल ही आप बहुत इमोशनल हो रहे हैं, बहुत सेंटिमेंटल हो रहे हैं और बहुत एक लविंग केयरिंग एनर्जीज या तो आपके मन में लोगों के लिए इन जनरल या फिर ख़ास इंसान के लिए रह रही हैं या फिर लोगों की तरफ से भी आपको ये एक लव, ये एक केयर मिल रहा है।
कुछ के लिए हो सकता है कि मूड स्विंग्स हो रहे हैं और इमोशंस बहुत अप एंड डाउन होती हुई दिख रही हैं। हर चीज़ को आप इमोशनली डील कर रहे हैं, बहुत सेंटिमेंटल आप हर चीज़ के लिए हो रहे हैं। तो देखिए, इमोशंस बहुत अच्छी बात होती है क्योंकि इमोशंस ही एक ऐसी चीज़ है जो हमें ह्यूमन बनाती है। या मैं ऐसे भी कह सकती हूँ, बाकी लिविंग बीइंग्स और हम में सिर्फ यही डिफरेंस है कि हमारे अंदर इमोशंस हैं, बाकी के अंदर उस तरीके के इमोशंस नहीं हैं। लेकिन जब ये इमोशंस टू मच हो जाती हैं तब हमें बहुत ज़्यादा परेशान करती हैं। और मैंने हमेशा कहा है Aquarius, कोई चीज़ चाहे जितनी भी अच्छी हो, फॉर एग्ज़ाम्पल खाने में नमक, गाजर के हलवे में चीनी, पौधों को धूप जब बहुत तेज़ गर्मी में ज़्यादा मिलती है तो वो सड़ जाते हैं, ख़राब होते हैं। तो इसी तरीके से देखिए, आप ओवर इमोशनल, ओवर सेंटिमेंटल किसी भी चीज़ को लेकर हो रहे हैं तो आप इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। हार्ट और माइंड का बैलेंस इस वीक रखना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा करेंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को ठीक करेंगे, नहीं तो कभी बहुत खुश हो सकते हैं, कभी बहुत उदास हो सकते हैं। और इसी चीज़ में आप थोड़ा सा एक मैं कहूँगी कि ऑक्यूपाइड रह सकते हैं। I don't know occupied is the right word, मतलब यही एक इमोशंस या एनर्जीज इस वीक रहती हुई दिख रही हैं। एंड इस बारी मैंने एंजल आंसर्स के कार्ड्स यूज़ करे हैं, तो लेट्स सी Aquarius एंजल्स का आपके लिए क्या मैसेज है। एंड एंजल्स आपको कह रहे हैं पीसफुल रेजोल्यूशन। तो देखिए, इसके दो मतलब होते हैं। एक तो अगर इस वीक किसी के साथ कोई आर्ग्यूमेंट हो रही है, कुछ इशू हो रहा है, कुछ मसला हो रहा है, आप फोकस करें कि कैसे पीसफुली इसको रिजॉल्व कर सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है ना, किसी के साथ आर्ग्यूमेंट होती है तो हम खुद को राइट प्रूफ करने पे इतना फोकस कर रहे होते हैं कि हमें ये एहसास ही नहीं होता है कि हम इस आर्ग्यूमेंट को और ज़्यादा बढ़ा रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी पीस मेंटेन करने पे ज़्यादा फोकस करें। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी खास इंसान के साथ या फिर किसी भी चीज़ को लेकर कॉन्फ्लिक्ट है, इशू है, मसला है, तो वो बहुत पीसफुली रिजॉल्व हो जाएगा। आप बियॉन्ड द पॉइंट परेशान ना हों। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए जुपिटर ग्रह का कार्ड है एंड इसके हिसाब से येलो कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए Pisces आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक ओवरऑल के लिए एक थकावट आप महसूस कर सकते हैं, जहाँ पे आपको ऐसे लग सकता है कि भाई थक गए हैं। इसके लिए सब Pisces के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन फिर से मैं कहूँगी ब्रॉडर लेवल के लिए हो सकता है किसी खास चीज़ को लेकर या ओवरऑल ही काफ़ी टाइम से आप बहुत एफर्ट कर रहे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं, अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं और उस तरीके का एक रिस्पॉन्स, उस तरीके का एक रिजल्ट आपको नहीं मिल रहा है। और कहीं देखिए इसी वजह से या फिर कोई और रीज़न भी हो सकता है, थोड़ा सा मायूस, थोड़ा सा एक हर्ट भी मैं कह सकती हूँ कुछ Pisces के लिए रह रहा है और थोड़ी सी एक थकावट भी आप महसूस कर रहे हैं। और हो सकता है कि बहुत सारे Pisces ऐसा सोच रहे हों कि भाई अब और एफर्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, अब you know further continue करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और आपके मन में ख्याल आ रहा होगा कि भाई छोड़ो ना, गिव अप कर दो, कोई फ़ायदा नहीं है और आगे एफर्ट करने का। लेकिन देखिए ये कार्ड कहीं नाइन नंबर है और नाइन नंबर टैरो न्यूमरोलॉजी में कहीं आखिरी नंबर माना जाता है। और इस कार्ड का एक मतलब ये भी है कि अब आप अपनी मंजिल, अपने मकसद के बहुत करीब हैं। थोड़ा सा भी आपने एफर्ट किया, थोड़ी सी भी आपने मेहनत करी तो आप अपने गोल, अपने मकसद को ज़रूर पा लेंगे। और इस पॉइंट पे आके आप Pisces गिव अप ना करें। तो फिर से मैं कहूँगी ब्रॉडर लेवल के लिए कार्ड का आपके लिए यही मैसेज है, जो भी आप कर रहे हैं और जिस भी लेवल पे, कुछ के लिए हो सकता है कि आप थोड़े से मायूस हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आप गिव अप करना चाह रहे हैं, ऐसे थॉट्स आपको आ रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है एक थकावट है। तो कोई भी एनर्जी में आप हों, आप कंटिन्यू करें, आप कोशिश करते रहें, आप गिव अप ना करें, आपको डेफिनेटली सक्सेस मिलेगा। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है जस्टिस रिवर्स, और ये कार्ड कहीं देखिए कहता है कि आप बैलेंस चीज़ों में नहीं कर पा रहे हैं, आप बहुत लॉजिकली या तो चीज़ों को डील कर रहे हैं। मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि आप ओवर लॉजिकल या तो हो रहे हैं चीज़ों को लेकर, या फिर एक लॉजिकल अप्रोच रखना चाह रहे हैं, उतना लॉजिकली चीज़ों को नहीं डील कर पा रहे हैं। डिसीजन चॉइस आपको लेना है, कहीं उससे रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज मसले हो रहे हैं। और ओवरऑल के लिए Pisces आपको ऐसा लग सकता है कि भाई चीज़ें ना फेयर नहीं हो रही हैं, ये आप डिज़र्व नहीं करते थे, किसी लेवल पे किसी तरीके का एक इनजस्टिस आप महसूस कर रहे हैं।
क्योंकि ये जस्टिस का कार्ड है तो कुछ Pisces, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, कुछ Pisces के लिए हो सकता है कि कोर्ट कचहरी से रिलेटेड भी कोई एक्टिविटी रह रही है। यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि कोई मसला हो, कोई प्रॉब्लम हो, उसी की वजह से कोर्ट कचहरी you know आपको विज़िट करना पड़ रहा है या जज वकील से मिलना पड़ रहा है। सिंपली कभी-कभी देखिए हम लाइसेंस के लिए भी कोर्ट विज़िट करते हैं या कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन करना होता है तब भी हमें वकील से बात करने की ज़रूरत पड़ती है। तो सबके लिए डिफरेंट रीजंस रह सकते हैं, लेकिन फिर से सिर्फ और सिर्फ कुछ लोगों के लिए कोर्ट कचहरी जज वकील से रिलेटेड कोई एक्टिविटी रह रही है। ब्रॉडर लेवल के लिए देखिए आप हो सकता है ओवर लॉजिकल हो रहे हैं, कहीं इमोशंस फीलिंग्स सेंटिमेंट्स मिसिंग दिखते हुए दिख रहे हैं और कहीं आपको ऐसी फीलिंग हो रही है कि भाई चीज़ें फेयर नहीं हो रही हैं, आप बेटर डिज़र्व करते थे, जो आपने एफर्ट किया उस हिसाब से आपको रिस्पॉन्स नहीं मिला, रिजल्ट नहीं मिला। तो देखिए कभी-कभी क्या होता है ना, जो हम अभी कर रहे होते हैं ना, इसका रिज़ल्ट हमें काफ़ी आगे जाके मिलता है और जब हम उसी टाइम चीज़ों को इवैल्यूएट करने लगते हैं तो हम मायूस होते हैं और जो भी हम कर रहे होते हैं यकीन मानिए उसका तो हमें रिज़ल्ट उसी के हिसाब से मिल भी रहा होता है। कभी-कभी पास्ट कर्मा की वजह से होता है, कभी-कभी हम फ्यूचर कर्मा बना रहे होते हैं। तो देखिए अगर आपको ऐसा ख्याल आ रहा है कि भाई चीज़ें फेयर नहीं हो रही हैं तो इस ख्याल पे आप ज़्यादा अटेंशन ना दें या फिर मैं कहूँगी इस पे ज़्यादा एनर्जी ना दें। यूनिवर्स पे फेथ रखें, कंप्लीट ट्रस्ट रखें और जो भी आप कर सकते हैं, जो भी अपना कर्म है उसको आप ज़रूर करें और रिज़ल्ट से अटैच ना हो, क्योंकि यकीन मानिए जो भी हम कर रहे हैं हमको वैसा ही रिज़ल्ट मिल रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि अभी आप नहीं देख पा रहे हैं, लेकिन आगे जाके ज़रूर आप उसको देख पाएंगे। तो एक बहुत फेथ और सरेंडर में आप ज़रूर इस वीक रहें। एंड इस बारी मैंने एंजल आंसर्स के कार्ड्स यूज़ करे हैं, तो देखते हैं Pisces एंजल्स का आपके लिए क्या मैसेज है। एंड बहुत ही ब्यूटीफुल Pisces आप लोगों के लिए एंजल्स का मैसेज है सक्सेस। तो देखिए जो भी आप इस वीक कर रहे हैं डेफिनेटली या तो इस वीक के एंड में या फिर आगे जाकर आपको उसमें सक्सेस मिलेगा। और देखिए आपके प्रोफेशनल पर्सनल फ्रंट के कार्ड्स के साथ मैं एंजल्स के मैसेज को कंबाइन करूं तो एंजल्स आपको यही कह रहे हैं कि प्रोफेशनल फ्रंट में आपने गिव अप नहीं करना है, आपने कंटिन्यू करते रहना है, आपको सक्सेस मिलेगा। और पर्सनल फ्रंट में आपने एक बैलेंस मेंटेन करने की कोशिश करनी है और जो भी आप कर रहे हैं अगर अभी आपको एक पॉजिटिव रिजल्ट पॉजिटिव आउटकम नहीं मिल रहा है तो उसको आपने फाइनल आउटकम मानकर मायूस नहीं होना है, परेशान नहीं होना है। अगेन पर्सनल फ्रंट में भी जो आप कर सकते हैं उसको आप करते रहें, भले ही अभी आपको एक पॉजिटिव आउटकम नहीं मिल रहा है, आगे जाके डेफिनेटली यही चीज़ें आपको सक्सेस देंगी, आपकी लाइफ में विक्ट्री लेकर आएंगी।
एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए लिब्रा साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ब्राइट शेड्स आप लोगों के लिए इस वीक लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था Pisces आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।